काफ़ी सारे किसान का कमेंट जो है आ रहा है कि उसका जो टमाटर है वह पूर्ण रूप से जर्जर हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में किसान साथियों हम पूरा डिटेल में जानने वाले हैं कि आपका जो टमाटर है वह कितना भी जर्जर हुआ हो, वह पूर्ण रूप से, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस तरीके से हमारा टमाटर जो है पूर्ण रूप से हरा भरा है, उस तरीके से हरा भरा हो जाएगा। अगर आप यह वीडियो को पूरे अंत तक बहुत ही ध्यानपूर्वक देखते हैं और उसी तरीके से कार्य करते हैं वैसे परिस्थिति में तो। तो सभी जानकारी सही विधि से समझने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। चैनल पर नए तो पहले चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। किसान साथियों, खास तौर पर ज़्यादातर उन किसानों का जो टमाटर है वह जर्जर हुआ है जो किसान बरसात से, बरसात में मतलब टमाटर की खेती कर रहे हैं, क्योंकि बरसात में लगातार बारिश की वजह से जो टमाटर है वह जल्दी, बहुत जल्दी उस तरीके से जर्जर जैसा हो जाता है, लेकिन वह अच्छी तरीके से रिकवर हो भी जाता है किसान साथियों। कई सारे किसान अगर सोचते होंगे कि इस तरीके से जो नीचे का जो पत्ता है किसान साथियों इस तरीके से ख़राब हो रहा है, तो ये जो नीचे का पत्ता है किसान साथियों वह तो ख़राब होने ही वाला है, उस पर आपको कोई दिक्कत नहीं लेना है। ऊपर का जो टमाटर है वह इस तरीके से हरा भरा होना चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं किसान साथियों, तो उसको जो है किसान साथियों आप खाद मैनेजमेंट से ही आप उसको ठीक कर सकते हैं और हरा भरा कर सकते हैं। साथ में स्प्रे भी करना पड़ेगा, तो स्प्रे भी आप कौन कौन सा लेने वाले हैं उसके बारे में भी हम जो है बात करने वाले हैं किसान साथियों। तो सबसे पहले हम खाद के ऊपर बात कर लेते हैं। खाद आपको कौन कौन सा और कितनी मात्रा में लेना है। तो खाद आपको जो है किसान साथियों यूरिया देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यूरिया ही देंगे तभी आपका जो टमाटर है वह पूर्ण रूप से हरा भरा आपको देखने को मिलने वाला है। तो प्रति एकड़ के हिसाब से हम पूरा डोज जो है बताने वाले हैं। आपको जो है किसान साथियों पचास के जी आपको जो यूरिया की मात्रा है वह लेना है और बीस से तीस के जी आपको जो है किसान साथियों डीएपी लेना है। साथ में बीस से पच्चीस के जी आपको जो एसएसपी खाद है जिसको राखड़ भी बोलते हैं उसको लेना है किसान साथियों। साथ में आठ से दस के जी आपको जो एमओपी पोटास है उसको लेना है किसान साथियों। साथ में आपको 500 ग्राम से एक के जी आपको जो ह्यूमिक एसिड है वह लेना है। और इन सभी के साथ जो है किसान साथियों आपको एक क्विंटल आप प्रति एकड़ के हिसाब से आपको जो न्यू लीफ Organic Fertilizer है उसको लेना है किसान साथियों। इन सभी को आपको जो है किसान साथियों मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद जो है किसान साथियों इस तरीके से दो पौधे के बीच में आप देख पा रहे हैं हमने भी दिया हुआ है। यहाँ पर कुछ खाद भी यहाँ पर आपको देख सकते हैं, यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर पूर्ण रूप से हमने जो खाद है वह डाला हुआ है किसान साथियों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वही सब चीज़ हम इसमें डाले हुए हैं। तो इन इतना सब चीज़ को जो है किसान साथियों आप इस तरीके से दो पौधे के बीच में डाल दें। ड्रिप से दे रहे हैं तो आपका जो काम है जो है किसान साथियों और भी आसान होने वाला है और भी बहुत ही भयंकर जो रिजल्ट है वह देखने को मिलने वाला है। सभी को मिक्स कर दे और बराबर बराबर मात्रा में आपको जो पौधे के बीच में इतने खाद को दे देना है। न्यू लीफ Organic Fertilizer को हम इस वजह से ले रहे हैं किसान साथियों कुछ क्योंकि उसमें ऑल इन वन सभी प्रकार का जो पोषक तत्व है वह मौजूद है, जिसकी वजह से आपके फसल में नए नए पत्ती आएंगी, फूल काफ़ी अधिक देखने को मिलेंगे मान के चलो। और जो कंसे हैं नए नए किसान साथियों, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरीके से जो नए नए कंसे हैं वह आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जो कंसे हैं, ये जो कंसा है ये बिल्कुल नया यहाँ से निकल रहा है। इस तरीके से नए नए कंसे आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। और जो है ऑल इन वन सभी तरह का पोषक तत्व होने की वजह से आपके फूल आएंगे, फल आएंगे, कंसे आएंगे, फल का जो साइज है वह भी बढ़ेगा। और न्यू लीफ को ऐसा नहीं है किसान साथियों कि आप जर्जर होने पर ही डाल सकते हैं, आप मान के चलो बेसल में डाल सकते हैं, शुरुआती दौर में डाल सकते हैं, फल की स्टेज पे, फूल की स्टेज पे, लगभग सभी स्टेज पर आप उसको डाल सकते हैं। टमाटर टमाटर पर ही नहीं, आप बैगन में डाल सकते हैं, भिंडी में डाल सकते हैं, करेला में डाल सकते हैं, बागवानी में डाल सकते हैं, जैसे केला पपीता हो गया, आ, आ, सब्जियों में पूरा जितने भी प्रकार का सब्जी उसमें डाल सकते हैं, फल वर्ग में जितने भी प्रकार का जो फल वर्गीय है उसमें डाल सकते हैं, पपीता, आम, अमरूद, गन्ने में डाल सकते हैं। आप लगभग सभी तरह के जितने भी प्रकार का जो फसल है किसान साथी उसमें आप जो न्यू लीफ Organic Fertilizer है उसको डाल सकते हैं। रिजल्ट आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलने वाला है। कई बार हमने जो है इसके बारे में लाइव डेमो भी दिया हुआ है, 10-15 दिन बाद उसका रिजल्ट क्या आया हुआ है वो भी हमने लाइव दिखाया हुआ है। तो रिजल्ट आपको एक बेहतर मिलने वाला है किसान साथियों न्यू लीफ का। इस वजह से हमने न्यू लीफ का इसमें ऐड किया हुआ है। इन सभी के साथ आपको न्यू लीफ अवश्य डालना ही है। तो इतना आप सब डाल देते हैं किसान साथियों। उसके बाद आपको करना क्या है, सिंचाई पर बहुत ही खास रूप से आपको ध्यान देना है। सिंचाई ही है जो उसके बाद आपको जो फसल है उसको हरा भरा बनाने वाला है किसान साथियों। तो अगर आप ड्रिप से कर रहे हैं तो मतलब एक मतलब शाम शाम को आप एक एक दो दो घंटा दे सकते हैं, या फिर आप जो है एक दिन के गैप में आप देख सकते हैं। इस तरीके से आप ड्रिप के माध्यम से दे सकते हैं, नमी आप मेंटेन रख सकते हैं। अगर आप फ्लड इरीगेशन से बगैर ड्रिप मल्चिंग के साथ कर रहे हैं, फ्लड इरिगेशन से सीधी सिंचाई कर रहे हैं, वैसे में आप जो है किसान साथियों 4 से 5 दिन बाद आपकी भूमि की नमी के हिसाब से आपको सिंचाई करते रहना है। जिस जब जब आप जो है सिंचाई करेंगे किसान साथियों, जो खाद आप दिए हैं वह थोड़ा थोड़ा घुलता जाएगा और आपके फसल को जो है पोषक तत्व है वह पहुंचाता रहेगा किसान साथियों। तो काफ़ी लॉन्ग टर्म तक वो जो है कार्य करता है। एक बार में तो घुलता ही नहीं, फिर जो बेड है आपका सूख जाता है तो फिर वह जो पोषक तत्व नहीं मिलता, उसके बाद फिर आप सिंचाई कर देते हैं, फिर उसको जो है पौधे को जो है पोषक तत्व मिलता है। इस तरीके से बार बार जो सिंचाई करने से जो पोषक तत्व है वह मिलता रहता है, जिस वजह से किसान साथी यह जो खाद है लॉन्ग टर्म तक काम करता है और काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद भी साबित होता है। इतना खाद आप जो है किसान साथियों अपने फसल में डाल देते हैं तो अभी जैसे कि हमारा ये जो फसल है आप देख पा रहे हैं किसान साथी कितना ज़बरदस्त हरा भरा आपको देखने को मिल रहा है। फूल इसमें बेहतरीन देखने को मिल रहा है, फल सेटिंग बेहतरीन देखने को मिल रहा है, साइज काफ़ी बेहतरीन जो ग्रोथ है वह कर रहा है। सब चीज़ हमने डाल दिया है। लगभग 10 से 15 दिन बाद आपको जो रिजल्ट है वह 100% देखने को मिलने वाला है किसान साथियों।
और साथ में स्प्रे के माध्यम से जो है किसान साथियों, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, ह्यूमिक एसिड है, उन्नीस उन्नीस है, डबल जैसा आप मान के चलो टॉनिक ही कह लो, और कोई बढ़िया सा जैसे कि हमें पिछले वर्ष तक काफ़ी बार यूज़ किए थे, क्रांति है, उसको आप डाल सकते हैं। तो अलग अलग तरह से आपको जो है किसान साथियों तीन से चार दिनों में जो टॉनिक है, पीजीआर है, जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, ह्यूमिक एसिड है, इसको जो है अच्छी अच्छी कंपनियों का आपको बहुत ही बढ़िया जो जिसका रिजल्ट एक बढ़िया हो उसका आपको जो है किसान साथियों तीन से चार दिनों बाद आपको जो स्प्रे है वह करते रहना चाहिए किसान साथियों। और साथ में आपको फंगस पर भी विशेष रूप से ध्यान देना है। आप लगातार सिंचाई करने वाले हैं, खाद आपने दे दिया है तो वैसे में जो है किसान साथियों हल्का फुल्का फंगस भी आपको बीच बात में चला देना है ताकि फंगस आपके फसल में बिल्कुल भी ना आए, वरना फंगस आ जाता है तो आपका जो जितना भी आप कार्य किए हैं, जितना भी मेहनत, जितना भी खाद आप दिए हैं वह वहाँ पर फैल हो सकता है किसान साथियों। तो इतना सब कुछ आप खाद में डाल दें, साथ में बाकी सब चीज़ जो है आप स्प्रे के माध्यम से दे दें, हंड्रेड परसेंट आपका जो फसल है उसमें रिजल्ट देखने को मिलने वाला है किसान साथियों। वीडियो अगर पसंद आया हो तो एक लाइक कर अन्य किसान साथियों तक शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। और न्यू लीफ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को अगर आप मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आपको नंबर दिख रहा है, डिस्क्रिप्शन में सारा कुछ डिटेल दे दिया है, वहाँ से आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।